आपको Power BI बिल्कुल नहीं ना आता, कोई मसला नहीं है, ये लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है because I am going to teach you Power BI का मेन interface क्या होता है। जंप इन करें, लें जनाब, ये रहा जी हमारा डेस्कटॉप। हमने Power BI desktop पहले से इंस्टॉल कर लिया हुआ है। मैं यहाँ से इसे ओपन करता हूँ। जैसे मैंने इसे ओपन किया, it will take some time, आपके पास भी ये थोड़ा सा टाइम लेगा and then it will work on this. और अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट को यूज़ किया हुआ है तो Power BI आपके लिए बहुत आसान होने वाला है। कैसे? जैसे मैं Power BI को ऑन करता हूँ तो मेरे पास कुछ इस तरीके से ये विंडो पहले वाली आती है, ठीक है। और यहाँ पे जितने भी मेरे प्रोजेक्ट्स हैं या कुछ भी जो मेरे पास मौजूद है Power BI का reports हो गए, what ever it is, वो मेरे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे जैसे मेरे पास reports है, कोई भी नहीं है तो मैं न्यू बनाऊंगा, otherwise I can open the previous report from here अगर मेरे पास कोई रिपोर्ट मौजूद है। क्योंकि मेरे पास कोई रिपोर्ट मौजूद नहीं है, that's why I can not open any. बिल्कुल ज़ीरो से हम देख रहे हैं, तो इस वजह से हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद रिपोर्ट पे भी मैं क्लिक कर सकता हूँ या ऑप्शन एंड सेटिंग पे भी क्लिक कर सकता हूँ। मैं जैसे ऑप्शन एंड सेटिंग पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास ये ऑप्शन भी है, डेटा सोर्स सेटिंग भी है। तो ऑप्शन पे क्लिक करने से हमारे पास ऑप्शन ओपन हो जाएंगे और डेटा सोर्स पे क्लिक करने से हमारे पास डेटा सोर्स ओपन हो जाएगा। ऑन द अदर साइड अगर मैं अबाउट पे क्लिक करता हूं तो मेरे पास इस तरीके से ये Microsoft Power BI का डेस्कटॉप वर्जन आ जाएगा, which is 2.128.751.0, 64 bit है और अप्रैल 2024 के अंदर ये पूरा प्रॉपर हम इस पर काम कर रहे हैं। Session ID, user ID, etcetera etcetera is there. तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से Power BI open हो गया, ठीक है। मैं दोबारा से आपको दिखाता हूं कि आप कोई भी बटन प्रेस करेंगे तो आपके पास Power BI जो है वो ओपन हो जाएगा। So the best way is to create your own report. Report क्या होती है? ये बेसिकली Power BI के अंदर आपकी विजुअलाइजेशन का मेन स्ट्रक्चर होता है। जैसे पीपीटी फाइल्स होती हैं डिफरेंट चीज़ों की, यहाँ पे रिपोर्ट होगी। So when I click here new पे, तो ये मेरे पास एक नया Power BI का डेस्कटॉप इस तरीके से ओपन हो गया और मेरे पास कुछ चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हैं, ठीक है जी। मेरे पास फिल्टर्स हैं and there are many other things जो मेरे पास यहाँ पे मौजूद हैं। हम बारी बारी अब इसको देखते हैं। सबसे पहली चीज़, ये ऊपर हमारे पास एक रिबन मौजूद है टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे, अगर आप देखें इसको रिबन बोला जाता है। और इस रिबन को टॉप राइट कॉर्नर से यहाँ से जहाँ पे मेरा माउस आपको नज़र आ रहा होगा, इस पे क्लिक करते हैं तो ये ऊपर फोल्ड हो जाएगा, ठीक है, कोलैप्स कर जाएगा और ये एक्सपैंड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब आपने देखा होगा क्योंकि हमने फीचर अपडेट किया था पिछले लेक्चर के अंदर, यहाँ पे ऑप्शंस एंड सेटिंग में जाके ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद तो वहाँ से हमारे पास कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स जो हैं वो आ चुके हैं, यानी कि प्रीव्यू फीचर्स को हमने सेलेक्ट किया था। अगर आपके पास कुछ buttons यहाँ पे नहीं आ रहे या कुछ इस तरीके से interface में थोड़ी सी चेंजेस है तो आप प्रीव्यू फीचर्स को अपडेट कर लें। देन यहाँ पे को पायलट भी मौजूद है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट के जितने प्रोडक्ट्स हैं उनमें को पायलट आ चुका है जो माइक्रोसॉफ्ट के थ्रू है, and you can purchase this, you can buy this और whatever you want to do by using this Copilot. मैं जैसे इस को पायलट पे क्लिक करूंगा, I have to enter my email address and other information जहां से मैंने इसे परचेज किया हुआ है। I am not going into the details कि को पायलट क्या है, बट यहाँ पे आप चेक करें जी हमारे पास फाइल्स का ऑप्शन है, ठीक है। फाइल्स वही चीज़ है जो हमारे पास स्टार्टिंग interface हमारे पास आया था। ऑब्वियसली फाइल्स का यही ऑप्शन हमारे पास इस तरीके से आएगा। मैं जैसे इसको माइनस करता हूँ या यहाँ से क्लिक करता हूँ तो मैं वापस जा सकता हूँ। So this is how you can open your interface. यहाँ पे ये ribbon है, होम है, इंसर्ट है, मॉडलिंग है, व्यू है, ऑप्टिमाइज है, हेल्प है, ठीक है। और यहाँ पे ये जितनी भी रिबन्स के अंदर चीज़ें हैं, it is almost similar to the other Microsoft products. ख़ास तौर पे अगर आप माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट की बात करें या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की बात करें तो आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे सिमिलर मिलेंगी। और इसकी खूबसूरती यही है माइक्रोसॉफ्ट की कि ये डिफरेंट किस्म के प्रोडक्ट्स को सिमिलैरिटी की बेस पे आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है जी। तो ये हो गया आपका ribbon. होम पे जाएंगे तो आप यहाँ से डेटा कनेक्ट कर सकते हैं, एक्सेल की बुक भी, कोई अदर डेटा भी, मल्टीपल सोर्सेज से वन लेक का डेटा भी, एसक्यूएल यानी कि सीक्वल डेटा भी, इंटर खुद से भी कर सकते हैं डेटा, डेटा वर्स से भी लेके आ सकते हैं, रिसेंट सोर्सेज जो आपने पहले अटैच किए थे उनसे भी। तो डेटा कनेक्शन का पार्ट यहाँ पे होगा। फिर ये वाला पार्ट होगा डेटा ट्रांसफॉर्मेशन का, ठीक है। फिर ये वाला पार्ट होगा data visualization का, ये वाला पार्ट होगा फॉर रिपोर्ट मेकिंग, और ये वाला पार्ट होगा फॉर कैलकुलेशन, डैक्स यानी कि एक्सप्रेशंस को यूज़ करते हुए आप बेसिकली डिफरेंट किस्म की कैलकुलेशन कर पाएंगे ऑन your data, ठीक हो गया। And then data sensitivity publish यहाँ से कर सकते हैं। सो ये प्रॉपर एक वर्क फ्लो आपके सामने लेफ्ट टू राइट इस तरीके से चल रहा है, जो मैंने आपको पिछले लेक्चर के अंदर भी बताया हुआ है, ठीक है। बाय the way, अगर आप Power BI को सीख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरी प्लेलिस्ट का या कोर्स का लिंक दिया हुआ है, आप प्लीज़ वहाँ पे जाके इस कोर्स में, अ, ज़रूर सीखें और डिफरेंट अदर लेक्चर से स्टार्ट करें, बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करें ताकि आप और भी सीख पाएँ। सो, वापस चलते हैं। यहाँ पे इंसर्ट के बटन पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे डिफरेंट किस्म के विजुअल्स आपके पास मौजूद हैं। आप यहाँ से सिलेक्ट करके कोई भी विजुअल वहाँ पे ड्रैग कर सकते हैं and then you can create any kind of plot from here. More visuals आपने देख लिया तो आप ऐप सोर्स से भी या फाइल से भी लेके आ सकते हैं। फिर यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म के ट्रीज हैं, नैरेटिव्स हैं, and then you can also do kind of pagination या पेजिनेटेड रिपोर्ट बना सकते हैं। पावर ऐप है, पावर ऑटोमेट है, ये आपको रिपोर्ट बनाने में हेल्प करेगा। ये एलिमेंट्स हैं, अगर आपने शेप्स, बटन्स या कुछ भी ऐड करना है you can do by this, image add करनी है you can do by this, and then you have modelling. तो डेटा मॉडलिंग आप यहाँ से करेंगे। व्यू के अंदर आप अपने डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स के कलर्स वगैरह और उनको ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। ऑप्टिमाइज़ के अंदर जाके आप बेसिकली डेटा एनालिसिस और विजुअलाइजेशन को पॉज भी कर सकते हैं, रिफ्रेश भी कर सकते हैं अगर आपका डेटा दोबारा से आप कनेक्ट कर रहे हैं। So you can do a lot of things. Help में अंदर जाएंगे तो आपके पास मेनी tutorials are there. तो ट्रेनिंग वीडियो पे अगर आप क्लिक करेंगे then it will open a kind of YouTube channel where you can learn the Power BI from zero onwards. तो ये Power BI का अपना यूट्यूब चैनल है। I would recommend कि अगर आप Power BI को सीख रहे हैं तो यहाँ से इनकी वीडियोज़ को ज़रूर देखें। 500 प्लस वीडियोज़ इन्होंने अपलोड की हुई हैं Power BI के अंदर, and then you can actually go to the playlist और यहाँ पे आप बेसिकली Power BI को अच्छे तरीके से सीख सकते हैं और ये प्रोफेशनल्स आपको सिखा रहे होते हैं यहाँ पे, ठीक है जी। तो ये एक चीज़ है। एंड then आपके पास यहाँ पे गाइडेड लर्निंग भी है कि अगर आप ट्रेनिंग वीडियो से नहीं सीखना चाहते हैं, आप गाइडेड लर्निंग से ही सीख सकते हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया था। So you can click on any of these things and then you can start learning Power BI, right हो गया जी, ओके। तो हमारे पास यहाँ पे सर्विसेज भी हैं, अगर आपने परचेज किया you can consult with other people, submit an idea, community के अंदर Power BI ब्लॉग्स भी देख सकते हैं, यहाँ पे लोग अपने ब्लॉग्स लिखते हैं Power BI के, and then it will help you a lot to grow with other community. And, uh, आप यहाँ पे ये सारा कुछ सीख सकते हैं, राइट। अबाउट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास Power BI का वर्जन आ जाएगा, जो मैंने स्टार्ट में भी आपको बताया था। तो ये बेसिक interface है इसका, राइट। अब ये लेफ्ट साइड पे अगर आप देखेंगे तो मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, तो ये यहाँ पे आपके पास रिपोर्ट व्यू है। रिपोर्ट क्या होती है बेसिकली, ये आप ये कह लें कि आपकी विजुअलाइजेशन सारी की सारी इन reports के अंदर छुपी होती है। यानी कि मैं रिपोर्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे रिपोर्ट व्यू आ गया, एंड यहाँ पे मैं अपना डेटा लेके आऊँगा and then I can work on the report. और यहाँ पे डिफरेंट किस्म की विजुअलाइजेशन के पेजेस मैं ऐड कर सकता हूँ बॉटम में। और आप देखेंगे कि यहाँ पे डेस्कटॉप लेआउट है, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे पास मोबाइल लेआउट आ जाएगी। और ये बिल्कुल ही न्यू interface है मोबाइल लेआउट का। बेसिकली अगर आप अपना डैशबोर्ड मोबाइल के अंदर किसी को दिखाना चाहते हैं then you can work on this. जो लोग एप्लीकेशन या मोबाइल एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर बिल्ड करते हैं दे नो कि आपके पास डिफरेंट किस्म के साइजेज एंड लेआउट्स मौजूद होती हैं। तो हम ज़्यादातर डेस्कटॉप पे काम करते हैं। अगर आप मोबाइल के अंदर चेंज करना चाहें you can click on this mobile layout और आप उस पर काम कर सकते हैं। बेसिकली पेजेस वहीं पे रहेंगे। सो ये रिपोर्ट आपकी इस तरीके से बनती जाती है, पेज 1 2 3 4 5। और अगर आप ड्रैग एंड ड्रॉप करें जैसे एक्सेल की शीट्स को करते हैं, you can also do here. ठीक हो गया। इसके बाद आपके पास यहाँ पे टैब टेबल व्यू होता है। कोई भी आपका डेटा जो है उसको आप टेबल के व्यू के अंदर देखना चाहें यू कैन व्यू दिस। यहाँ पे आपके पास मॉडल व्यू होगा, जो भी आपका मॉडल आपने बनाया हुआ है उसको देख सकते हैं। और यहाँ पे आपके पास डैक्स क्यूरी व्यू होगा, यानी कि आप डेटा को एक्सप्रेशंस के थ्रू एनालाइज कर सकते हैं, अ, यूजिंग डैक्स व्यू। और यहाँ पे आप पावर क्यूरी लिख के डिफरेंट किस्म के काम कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप Power BI के पावर यूज़र हैं या आप कह लें कि प्रॉपर यूज़र हैं तो आपको पता होगा कि रिसेंट अपडेट ये जो को पायलट किया, ये आप सिर्फ यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर लिखते हैं कि आपको क्या चाहिए और वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो जाता है। तो चैट जीपीटी इंटीग्रेट हो चुका है ऑलरेडी Power BI के साथ। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा डैक्स क्यूरीज क्या होती हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एक छोटी सी असाइनमेंट आप अपने ज़ुम्मे लें, डैक्स क्या है और किस चीज़, अ, की ये शॉर्ट फॉर्म है, आपने कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना है। डी ए एक्स किस चीज़ की शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। ये एक छोटी सी असाइनमेंट है विच विल शो मी कि आप काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। एंड देन ये reports पे जब मैं क्लिक करता हूँ यू विल सी कि आपके पास डिफरेंट किस्म की विजुअलाइजेशन यहाँ पे मौजूद है। अब चलते हैं हम राइट साइड पे। राइट साइड पे क्या है जी, हमारे पास फिल्टर्स मौजूद हैं और ये यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो डेटा आ जाएगा मेरे पास।
ये फिल्टर्स हैं जी मेरे पास। फिल्टर्स क्या होते हैं, जैसे भी आप किसी भी डेटा पे फिल्टर लगाना चाहेंगे then you will use this pane. ये वाली जो पेन है इसको आप यूज़ करेंगे डेटा पे फिल्टर लगाने के लिए। और अगर मैं डेटा को देखना चाहता हूँ, डेटा पे कोई काम करना चाहता हूँ, then I can click on this thing. ये जो एक आपके पास डेटाबेस का आइकन बना हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप डेटा को लेके आ सकते हैं, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। मैं यहाँ पे सेकंड पे जाता हूँ तो you can actually build and use different kind of visualization. आप यहाँ से इसको ओपन कर सकते हैं और ये डिफरेंट किस्म की विजुअलाइजेशन का आपके पास पार्ट्स हैं, यानी कि आप बार चार्ट चाहते हैं, स्टैक बार चार्ट चाहते हैं, पाई चार्ट चाहते हैं, डोनट चार्ट चाहते हैं, मीटर चार्ट चाहते हैं, आप जियो मैप्स चाहते हैं, शेप मैप चाहते हैं, आप जियो प्लॉट्स चाहते हैं, ट्री मैप चाहते हैं, whatever you want you can actually use that here. आप आर स्क्रिप्ट के थ्रू भी यहाँ पे विजुअलाइजेशन बना सकते हैं, पाइथन के थ्रू भी बना सकते हैं। You can do whatever you want to do. Believe me, Power BI is actually a power business intelligence tool. यहाँ पे हो गया जी बिल्ड। बिल्ड के बाद यहाँ पे आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं पेज की इंफॉर्मेशन की, कैनवस की, कैनवस बैकग्राउंड, रिपोर्ट बनाते वक्त आप डिफरेंट किस्म की खूबसूरती लेके आ सकते हैं अपनी रिपोर्ट के अंदर। और आपकी डिफरेंट reports जो बन रही होती हैं, basically you can actually change the wallpapers, colours, font size, canvas setting, canvas का size, page information by going here. तो ये हो गया जी फॉर्मेट का। इसके अलावा को पायलट को भी आप यूज़ कर सकते हो, जो मैंने पहले भी आपको बताया। अगर आप परचेज कर लेंगे इसे then you can utilize the power of Copilot, और यहाँ पे जो भी चीज़ आप साइन इन करके लिखेंगे it will show up there. And then you can also customize this thing. आप कुछ भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, यानी कि बुक मार्क ऐड कर सकते हैं, सिलेक्शन ऐड कर सकते हैं, परफॉर्मेंस एनालाइजर ऐड कर सकते हैं, सिंक स्लाइसर ऐड कर सकते हैं। So it's up to you आप इसको किस तरीके से कस्टमाइज करना चाहते हैं। जैसे मैंने ये चीज़ें ऐड की हैं, then I can work on different kind of panes here. So ये मेरे पास जी इस तरीके से राइट साइड आ जाती है। अब ये पूरे का पूरा interface आपके लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप अपना डैशबोर्ड का लिंक भी लेके आ सकते हैं, मैनेज एक्सेस भी कर सकते हैं कि किसको ये वाला डैशबोर्ड देना है। Obviously you have to sign in into your account, और साइन इन करने के लिए आपको आपका अकाउंट बनाना ज़रूरी है Power BI के ऊपर, ठीक है। और ये रहा पूरे का पूरा interface. होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि Power BI का interface कितना कमाल है। और इसकी जो मेन चीदा चीदा नुकात हैं वो ये है कि आप डेटा से लेके कनेक्ट करने से लेके विजुअलाइज करने तक और फिर उसको रिपोर्ट में पब्लिश करने तक सारा काम एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर कर सकते हैं। And you don't need to install anything else. Power BI आपके पास मौजूद है, then you can do whatever you want to do with the data. उसको मॉडल करके, विजुअलाइज करके, रिपोर्ट बना के, ट्री मैप बना के, एक्सप्रेशंस को यूज़ करके डेटा एनालिसिस कर सकते हैं, पावर क्यूरी को यूज़ कर सकते हैं। Even though if you want to buy Copilot from Microsoft, you can use the power of Copilot to analyze your data. ये सब कुछ मुमकिन है Power BI के थ्रू। मेरा नाम है डॉक्टर अम्मार तुफैल, मैं आपको Power BI सिखा रहा हूँ। आप सीख रहे हैं ना, पक्की बात है। Then write down in the comment section कि आपको इस लेक्चर का कौन सा ऐसा पार्ट था जहाँ पे लगा कि यार ये तो कमाल हो गया, या कौन सा ऐसा पार्ट था which I can improve in the next lecture. अपना ख्याल रखिएगा। See you in the next one. अल्लाह हाफिज़।